हेलो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आप सभी लोग को बताने वाले हैं कि ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी की ओर से यूजी पार्ट वन और पार्ट थर्ड वाले स्टूडेंट को एक साथ एग्जाम लिया जाएगा। दोस्तों, ये एग्ज़ाम जो है सत्रह दिनों के अंदर कंप्लीट कर लिया जाएगा, वही में जारी किया गया था। अब सत्रह कार्य दिवस में समाप्त होगी डिग्री पार्ट वन और पार्ट-3 की परीक्षा। तो दोस्तों, कल आज एक अप्रैल है, आपका यूनिवर्सिटी और कॉलेज सब ओपन हो चुका है। साथ ही दोस्तों, जो स्टूडेंट पार्ट वन में एडमिशन नहीं ले पाए होंगे उनके लिए भी एक न्यूज़ है, लेकिन अब कोई स्टूडेंट एडमिशन नहीं लेगा। चलिए बात करते हैं आप लोग का पार्ट वन वाले स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन और एग्जामिनेशन फॉर्म भरने का तिथि जारी हो गया है, जहां पे आपको रजिस्ट्रेशन के लिए अगर बिहार बोर्ड के स्टूडेंट हैं तो डेढ़ सौ रुपये, अगर अदर बोर्ड के स्टूडेंट हैं तो वहाँ पे आपको अढ़ाई सौ रुपये लगेंगे। इसका जो डेट जारी किया गया है, वो जो जारी किया गया है एग्जामिनेशन फॉर्म और रजिस्ट्रेशन भरने का डेट, वो आप लोग को लास्ट डेट है पंद्रह अप्रैल। पंद्रह अप्रैल के अंदर आपको सारा जो है एप्लीकेशन सबमिट कर देना है, रजिस्ट्रेशन और एग्जामिनेशन फॉर्म। अगर आप नहीं सबमिट करते हैं तो आपको तीस रुपये शुल्क के साथ थोड़ा दिन डेट बढ़ाया गया है, बीस तक आप लोग कर सकते हैं। वही बात करें यहाँ पे पार्ट थर्ड वाले स्टूडेंट का एग्जामिनेशन फॉर्म भरने की बात है तो वो लोग भी भर सकते हैं, लेकिन उनका भी डेट जारी किया गया है कि दो अप्रैल से लेके और से लेके और पंद्रह अप्रैल तक भर पाएंगे। साथ ही दोस्तों, अगर तीस रुपये शुल्क के साथ वो लोग बीस अप्रैल तक भर पाएंगे और अगर पाँच सौ रुपये अधिक शुल्क के साथ एग्जामिनेशन फॉर्म भरने की जो तिथि लास्ट तिथि है वो बाईस अप्रैल है, तो आप लोग उससे पहले भर लें। और रही बात जो स्टूडेंट पार्ट वन में अगर पास नहीं हो, हुए होंगे वो स्टूडेंट यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भर पाएंगे, तो सबसे पहले उन स्टूडेंट को पार्ट वन क्लियर करना पड़ेगा। जल्द ही पार्ट वन का रिजल्ट आ रहा है, अगर उसमें आप लोग पास हो जाते हैं तो आप लोग पार्ट थर्ड का एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप पार्ट टू में प्रमोटेड हैं तब पर भी एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं। और जो भी समस्या है मैं आपको बता दिया हूँ। और पार्ट थर्ड में एडमिशन आज से हो सकता है चालू, और डॉक्यूमेंट लगने वाला क्या क्या है मैं आपको पहले भी वीडियो में बता दिया हूँ। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो वो वीडियो जाके देख लीजिएगा। और दोस्तों, रजिस्ट्रेशन कराने के बाद और एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के बाद आप जब कॉलेज में जाएंगे अपने डॉक्यूमेंट को जमा करने प्रतिलिपि को, तो वहाँ पे आपको जो रिसीविंग है रजिस्ट्रेशन किए हैं उसका और साथ ही एग्जामिनेशन फॉर्म का स्लिप ले लीजिए और उसके साथ अपना फ़ोटो और इंटरमीडिएट का मार्कशीट होगा और इसके बाद एडमिशन का रसीद लेके और अपने कॉलेज में जाके जमा कर दीजिए। तो दोस्तों, यही था कुछ इन्फॉर्मेशन, और जो भी है मैं अपने चैनल पर अपलोड कर दिया हूँ वीडियो स्टेप बाय स्टेप, और आप लोग नहीं देखे हैं तो जाके देख लीजिए, सभी जानकारियाँ दे दिया हूँ। और उम्मीद किया हूँ कि आप लोग की इस वीडियो के माध्यम से सारा जानकारियाँ मिल चुकी होगी। और वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।